हेलो फ्रेंट्स मोधुमिता लिटील कीचेन मोईल का मैं हूँ मोधुमिता आज मैं और एक न्यू रेशिपी सेयर करने जारी हूँ आज मैं सेयर करूंगी बहुती बड़ी आसा क्रिस्पी एक इभेनिंग स्नेक्स का रेशिपी सुजी से बनाएंगे बहुत बड़ी आसा देखने में लागेगा और पारफिक्ट क्रिस्पी भी होगा जदा कुछ इंग्रिणेंस नहीं चाहिए लेकिन साज मानिए चाय के साथ खाने के लिए ऐसा बाच्टे के टिफिन के लिए बहुत ही टेस्टी है ये मला स्नेक्स बनाने के लिए जदा कुछ इंग्रिणेंस नहीं चाहिए लेकिन बहुत ही क्रिस्पी बनता है खास तरीका से बना के देखाएंगे ताकि क्रिस्पी के साथ साथ ये बहुत ही टेस्टी भी बनेगा तो चलिए फिर ये बड़ी है कृष्पी स्नाक्स बांना शूरू करते हैं तो इस सुजी से मनावा स्नाक्स बांने के लिए सबसे पहले मैंनी कोड़ाई में डाल दिया आथा चम मो जैसा ओयल एकी साथ में में डालूंगी आथा चमो जैसा राई की दाने और डालूंगी थोड़ासा जीरा ज्यादा कुछ मसाला जरुरोत नहीं होगा थोड़ासा राई की दाने के साथ में डाल दिया जीरा यहाँ पे कुछ मसाला लिया है, जैसे मैं ले रही हूँ, थोड़ासा बारी काटा हुआ होरी मिर्ची, थोड़ासा मैंने ले रही हूँ ग्रेटेर जिंजार और थोड़ासा हरा धनिया तो जीरा और राई की दाना होने के बाद मैंने डाल दिया थोड़ा सा ग्रीन चिली आप डालूंगी थोड़ा सा आध्रोग आप चाहे तो आध्रोग की पाउडर भी उज़ कर सकते मैंने थोड़ा सा ग्रेटेर आध्रोग डाल दिया थोड़ा सा मेरी चोर आद्रोग को भून लेते हैं आम मैंने डालूंगी बारी कठा हुआ फ्रेश और राधुनिया इस मसाला में मैंने प्याज लोईशन बागरे उज नहीं कर रहे हूँ बहुत ही सिम्पिल तरीका है बनाना तो यह राधुनिया डानने के बाद ज़्यादा देरतोक इसको पाकाएंगे नि मैंने इहाँ पीर उज कर रहा यानि सुजी उज कर सकते हैं यह मीडियाम बाला जैसे हम लोग उपमाबा गरे बाना थे इस तरीका का मैंने एक कप भरके रहा ले लिया अभी इस रावा को भी थोड़ी देरतोक भून लेते है थोड़ी देरतोक रावा को भूनने से क्या होगा इसका टेस्ट परफेक्ट आएगा एक शार में मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया और थोड़ी देरतोक भून लेते अब थोड़ा थोड़ा पाने डालके बड़ी आसा इसको पाकाना है ज्यादा पानी नहीं डालना है मैंने थोड़ा थोड़ा करके पाने डालके इसको पाका रही हूँ ताकि इसका जो बाइंडिंग पारफिक्ट हो जाएगा यह जो सुझी बहुत जल्दी पानी सोग लेता ह तो ये देखी बड़ी आसा डो जैसा बन जाएगा तो देखी मैंने इसको पाका रही हो पानी भी कितना बड़ी आसा पारफेक्ट ये सोग कर लिया और जो रहा है वो भी आच्छी तरह से फूल गया आम मैंने डो को एक प्लेट में निकाल लिया और थोड़ी देर तो इसको स्ँपल जाएंगे तो इसको प्लेट के लिया राख देते हैं ठांडा होनी का पाद इसको बनाएंगे तो बहुत बढ़ी आसा इसको आच्छी तरह से लाटूंगे ज़्यादा पातला नहीं लाटना है बहुत आसानी से लाट सकते हैं क्योंकि पोली थीनों के उपर राख दिया है अगर नॉर्माली चाकली के उपर लाटना चाहते तो थोड़ा सा ओयल लागा के भी लाट सकते हैं लेकिन पोली थीनी काटोंगे तो थोड़ा से उपर मैंने चाहल काटा ऐसा फिर मोयदा कुछ भी इसके उपर लागा दो ताकि यह चीपके गा नहीं तो देखी मैंने इस तरीका से काट लागा लेती हूँ इसमें क्या होगा इसका जो डीजाइन बनेगा बहुत सुन्दर देखनी में इसका जो एक्स्टा डो है ओ भी निकाल लेती है दो बारा मैंने इसको बना लेती है तो इस तरीका से मैंने पूरा बना लेती है तो देखी कितना बोड़ी आसा इसको देखनी में लग रहे है और इसी थिकनिस में इसको बनाना है मतलब बहुत ज़्यादा पातला नहीं करन है medium heat में इसको fry करना है बहुत हालका इसको fry करेंगे तो यह oil हो जाएगा और बहुत ज़्यादा ग Wendy's meant fry करेंगे तो इतना किरीशपी नहीं बनेगा तो medium temperature में इसको fry करना है oil बहुत ज़्यादा कर नहीं हो धिरेदे इसका कलर भी चेंज हो रहा है, साज माने बहुत ही क्रिस्पी बनता है, ये बाला सुजी से बना हुआ स्नेक्स, पार्फेक्ट इसका कलर भी आ गया और बहुत बड़ी आसा एक क्रिस्पी भी बन गया, आम मैंने इसको निकाल लेती हो, इसी तरीके से पूरा जो बन देखी कितना बड़ी आसा फूली फूली क्रिस्पी बनी है, आवाज सुनके पाता लग रहे हैं कितना क्रिस्पी है, चेली आप तोड़के भी दिखाती हो, तो देखी अंदर का टेक्सार भी कितना परफेक्ट है और कितना क्रिस्पी बनी है, थोड़ा सा आलू, जोरूर इसके साथ सूजी के साथ मिलाना है तभी परफेक्टी क्रिस्पी बनेगा सो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो पसंद आया अगर वीडियो पसंद आया तो जोरूर मेरे चेनल को सब्सक्राइब कीजिए एसा ही हर्द नियू नियू रेसीपी देखने के लिए सब लोग आच्छे रे खुस रहे बाई बाई